Hello, good morning friends, Hare Krishna. So let's start our day with this beautiful morning जहाँ पे चारों सो uh, आज है वीकेंड और वीकेंड के वार पे हम जा रहे हैं कहीं थोड़ा अपनी मॉर्निंग को और इंटरेस्टिंग और ब्यूटीफुल बनाने। सो, मैं यहाँ पे अपनी एक्टिवा लेके निकल गई हूँ अपनी फ्रेंड को रिसीव करने के लिए और हम पहुँच गए हैं फाइनली हमारे डेस्टिनेशन पे। सो, आज का दिन बहुत ही ख़ास होने वाला है और जब हम सुबह जल्दी उठते हैं तो देखो आप कुदरत का जो लाइक ये खूबसूरती है वो हमें दिन में इतनी फील नहीं होती जितनी रात सुबह मॉर्निंग में जो शांति होती है चारों तरफ़ एक भी इंसान आपको देखने को नहीं मिलता अब। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो see the combination of nature like यहाँ पे पहले ऊपर आसमान देन ये अपने सनराइज़ के लिए जो प्रिपरेशन नेचर की है वो माइंड ब्लोइंग ये आप जो फील है वो और पानी के किनारे ये जो चीज़ें हैं वो बहुत ही बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। लाइक नीचे पानी देन यहाँ पे सूर्योदय होने वाला है और ऊपर ब्लू स्काई और यहाँ पे बहुत सारी फ्लाइट्स होके जा रही है। जब भी आपको टाइम मिले आप नदी के किनारे आसपास अगर पानी बहता हुआ दिखे तो वहाँ जाके सुकून से उस जस्ट फ्लो को आप फील करो जो यहाँ पे लेयर्स है वो लाइक ये सब जब हम देखते हैं तो एक अलग ही अपन को फील होता है कि वाह अपन किसके पीछे भागते रहते हैं।
हाँ।
ये जो सुकून है ना हमें पानी की तरह ही रहना चाहिए एक्चुअली अपनी लाइफ में।
नहीं हिलो मत आप खड़े ही रहो एक जगह ही खड़े रहो।
बिल्कुल बहते रहना चाहिए अच्छा बुरा जो हो रहा है go with the flow it's a never ending process बस पानी की तरह बहते रहो कुछ भी अपने साथ लेके मत चलो रिग्रेट या फिर ना ज़्यादा जो खुशी है उसमें खुश हो, ना ज़्यादा जब दुखी हो तो अपने आप को ऐसे समझो कि अरे मेरे साथ क्या हो गया। Come out of it let's explore new things life का नाम ही है कि एक्सप्लोर करते जाओ, हर दिन नई शुरुआत होती है। तो कुछ नया करो, हम भी यहाँ पे फिर साइकिलिंग करते हैं थोड़ा। अभी सोचा कि एक्सप्लोर कर ही रहे तो थोड़ा क्यों ना हेल्थ पे भी फोकस किया जाए। तो अब हम अपनी साइकिल लेके और नदी के किनारे चलते चलते थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं। ये पहले हमें लगा कि पहले ऐसा था कि माई बाइक का ऑफलाइन ही था सारा प्रोसेस तो मॉर्निंग में हम जल्दी पहुँच गए और वहाँ पे कोई अवेलेबल नहीं था तो हमने थोड़ा वेट किया कि कोई आ जाए, लेकिन बाद में थोड़ा माइंड पे क्लिक हुआ कि क्यों ना एप्लीकेशन डाउनलोड करके खुद ही अपन अपनी बाइक बुक करके, बाइसिकल बुक करके और फिर हम निकल चलते हैं। और यहाँ पे जैसे देखो आप ट्रांसफॉर्मेशन तो देखो लाइक थोड़ी देर पहले इतना अंधेरा था और आधे ही घंटे में इतनी सारी धूप, एकदम कड़ाके की धूप।
माइंड ब्लोइंग ऊपर फ्लावर्स आप देख सकते हो यहाँ पे। एक एक सेकंड में मतलब फ़्लाइट्स यहाँ पे होके गुजर रही थी और पानी बिल्कुल, देखो आप मतलब सारी चीज़ें चेंज हो रही है, लेकिन ये जो पानी बह रहा है ना, उसका उसका फ्लो चेंज नहीं हो रहा, वो बिल्कुल अपने ही डायरेक्शन में बहता जा रहा है। दिन हो, रात हो, कैसा भी मौसम हो, इसको कुछ इम्पेक्ट नहीं करता, कोई चीज़ें इसको फ़र्क नहीं पड़ती इससे। Then हमने यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज की, थोड़ी मजाक मस्ती की और बहुत सारी धूप हो गई थी तो सोचा चलो अभी घर की तरफ़ चलते हैं, कुछ अच्छा हेल्दी ब्रेकफास्ट करते हैं। उससे पहले ये कुछ चीज़ें अपने साथ लेके जाते हैं, थोड़ा कैप्चर करके। यहाँ पे एकदम कितनी शांति और ठंडक थी ना, जैसे ही बाहर निकले इतनी धूप और इतनी गर्मी। मॉर्निंग में आठ बजने से पहले इतनी गर्मी होती है यहाँ पे। सो या फाइनली thank you भगवान जी आज के इतने अच्छे दिन के लिए। और हम अपनी एक्टिवा इधर ढूँढने के लिए आ गए हैं और ये कुछ ग्लिम्स है जो मुझे आज के दिन के लिए बहुत ही अच्छे लगे। तो आप भी जब भी वीकेंड मिले अच्छा काम करो, जब टाइम मिले वीकेंड के लिए तो अच्छा उसको एक्सप्लोर करो अच्छा यूटिलाइज़ करो। काम के टाइम पे काम, मस्ती के टाइम पे मस्ती। फाइनली हमने अपना डे यहाँ पे बहुत ही अच्छा स्पेंड किया and now it's time to go back.